दोस्तों, आप लोग अमेज़न से कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं लेकिन आपके पास अभी पैसा नहीं है, या फिर आपके पास कोई भी क्रेडिट कार्ड नहीं है, या फिर आपके पास कोई भी ईएमआई कार्ड नहीं है, जैसे कि बजाज ईएमआई कार्ड, तो फिर आप लोग आधार कार्ड और पैन कार्ड के द्वारा आसानी से कोई भी सामान खरीद सकते हैं और बाद में उसे पेमेंट कर सकते हैं। चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं।
दोस्तों, बिना पैसे के या फिर बिना क्रेडिट कार्ड के या फिर बिना ईएमआई कार्ड के कोई भी सामान अमेज़न से खरीदने से पहले आपको सबसे पहले amazon pay later को activate करना होगा। उसके बाद ही आप लोग अमेज़न से कोई भी सामान खरीद पाएंगे। तो किस तरीका से amazon pay later को activate करेंगे और कोई भी सामान खरीदेंगे, चलिए हम देख लेते हैं।
दोस्तों, आप अमेज़न ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ ऊपर में देखिए लिखा अमेज़न पे, आप अमेज़न पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है amazon pay later, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए amazon pay later activate करने के लिए आ गया है और यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आप लोग कोई भी सामान amazon pay later के माध्यम से खरीद सकते हैं और आपको यहाँ पर मैक्सिमम साठ हजार रुपए का क्रेडिट लिमिट मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखिए बताया गया है नो हिडन चार्जेज, साथ ही आप लोग वन क्लिक में पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि आप लोग mobile रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, बिजली बिल जमा कर सकते हैं, एलपीजी सिलेंडर बुक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आप लोग पैन कार्ड और आधार कार्ड के माध्यम से amazon pay later को activate करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑटो रीपेमेंट सेटअप करना होगा। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर तीन महीने से लेकर के चौबीस महीने के ईएमआई पर कोई भी सामान खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर नो कॉस्ट ईएमआई पर कोई भी सामान खरीद पाएंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए और डिटेल में दिया गया है। चलिए अब यहाँ पर amazon pay later को activate करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा है activate now, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर activate now पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए बताया गया कि यह तीन स्टेप में कंप्लीट होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना डिटेल फिलअप करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर आइडेंटिटी वेरीफाई करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑफर शो किया जाएगा। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। सबसे पहला यहाँ पर है फर्स्ट नेम, तो आप इस बॉक्स में अपना फर्स्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है लास्ट नेम, तो आप इस बॉक्स में अपना लास्ट नेम फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर है इंटर पेन, तो आप इस बॉक्स में अपना पेन नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद नीचे में डेट ऑफ बर्थ, तो आप यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए वेरीफाई हो रहा है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए आपका केवाईसी डिटेल शो करता है, जैसे कि आपका यहाँ पर Aadhaar number, date of birth, mobile number, साथ ही यहाँ पर एड्रेस शो करता है। इसके बाद वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए हमें पचहत्तर सौ रुपए का क्रेडिट लिमिट दिया जा रहा है, यानी कि हम अमेज़न के माध्यम से पचहत्तर सौ रुपए का कोई भी सामान खरीद सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर जितना भी लिमिट दिया जाता है, आप इस लिमिट के माध्यम से mobile रिचार्ज कर सकते हैं, डी
रिचार्ज कर सकते हैं, बिजली बिल जमा कर सकते हैं, गैस बिल जमा कर सकते हैं, इसके अलावा और भी बिल पेमेंट कर सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर लिमिट ज़्यादा शो करे या फिर इससे कम लिमिट शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। आपका यदि क्रेडिट स्कोर ज़्यादा है तो फिर आपको यहाँ पर ज़्यादा लिमिट शो करता है। यदि आपका क्रेडिट स्कोर कम है तो आपको यहाँ पर कम लिमिट शो करता है। अब आपके mobile नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यह लास्ट स्टेप है। अब आपको यहाँ पर ऑटो रीपेमेंट सेटअप करना होगा। ऑटो रीपेमेंट मतलब आप जितना भी amazon pay later के माध्यम से खर्च करेंगे और जितना भी आपका बिल होगा वह बिल आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट जाएगा। आपको अलग से बिल पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि मान लीजिए आप इस महीने जितना भी खर्च करते हैं वह अगले महीने के एक से पाँच तारीख के बीच में आपके बैंक अकाउंट से वह अमाउंट ऑटोमेटिक कट जाएगा। यदि आप टाइम से पहले बिल पेमेंट करना चाहते हैं तो बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर ऑटो रीपेमेंट सेटअप करने के लिए यहाँ पर देखिए by default net banking debit card select किया हुआ है। इसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट बैंक पर क्लिक करेंगे। अब जो भी बैंक में आपका अकाउंट है आप यहाँ से वह बैंक सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमारा bank account Equitas small finance bank में है तो हम यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर है रीपेमेंट मोड, तो यहाँ पर by default debit card select किया हुआ है। यदि आप नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑटो रीपेमेंट सेटअप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके नेट बैंकिंग भी सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर डेबिट कार्ड सेलेक्ट रहने देते हैं। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर, तो आप इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर अकाउंट नंबर फिलअप करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर देखिए अकाउंट नंबर के आगे में ग्रीन टिक लग चुका है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स शो करेगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको डिटेल शो करेगा। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करना है। जैसे कि यहाँ पर है कार्ड नंबर, तो आप यहाँ पर अपना एटीएम कार्ड का नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट, तो आप यहाँ पर एटीएम कार्ड का एक्सपायरी ईयर, साथ ही यहाँ पर एक्सपायरी मंथ फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कस्टमर आईडी, तो आपको यहाँ पर अपना कस्टमर आईडी फिलअप करना है। कस्टमर आईडी आपके पासबुक पर लिखा रहता है, साथ ही चेकबुक पर भी लिखा रहता है। इसके अलावा जो भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक के mobile बैंकिंग ऐप में लॉगिन करेंगे तो mobile बैंकिंग ऐप में लॉगिन करने के बाद आपको वहां पर भी कस्टमर आईडी शो करता है। तो आप यहां पर अपना कस्टमर आईडी फिलअप कर लीजिए। इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से शो करेगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और इस बॉक्स में टिक कर लेंगे, इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आपके mobile नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद अप्रूव मैंडेट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। अब यहाँ पर आपका ई मैंडेट सेटअप हो जाएगा, यानी कि ऑटो रीपेमेंट सेटअप हो जाएगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा है your API e mandate registration has been successfully completed, यानी कि हमारा ई मैंडेट सेटअप हो चुका है।
अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब हमारा यहाँ पर amazon pay later activate हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब आप यहाँ पर अमेजोन के होम पेज पर आ जाएंगे और आप यहाँ पर अमेजोन पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए amazon pay later activate हो चुका है और हमें यहाँ पर पचहत्तर सौ रुपए का लिमिट दिया गया है और यहाँ पर देखिए वह लिमिट शो कर रहा है। आप यहाँ पर amazon pay later पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डिटेल शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर देखिए अवेलेबल लिमिट शो करता है, साथ ही यहाँ पर टोटल अप्रूव्ड लिमिट शो कर रहा है। अब आप लोग amazon pay later के माध्यम से कोई भी सामान अमेजोन से खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, इंश्योरेंस कर सकते हैं, टिकट बुक कर सकते हैं। अब यहाँ पर पे लेटर के माध्यम से आप लोग कोई भी सामान कैसे खरीदेंगे, चलिए हम देख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें यह सामान खरीदना है तो हम यहाँ पर बाय now पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर amazon pay later सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। यदि यह सामान आप एक बार में पूरा पे करके खरीदना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पे इन फुल को सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यदि यह सामान आप ईएमआई पर खरीदना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ईएमआई प्लान सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर चूज ईएमआई प्लान पर क्लिक करके आप यह सामान खरीद सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग amazon pay later को activate कर सकते हैं और amazon pay later के माध्यम से कोई भी सामान खरीद सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए।